गुड मॉर्निंग फैमिली आज मैं आप लोगों के सामने हरी मटर की दाल लेके हाजिर हूँ। हरी मटर से बनने वाली बहुत सारी डिशेस होती हैं। आप लोगों ने बहुत कुछ खाया भी होगा, बट एक बार इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इसको किस तरीके से बनाते हैं। देखिए, सबसे पहले हमने ये हरी मटर छील के, धुल के अच्छी तरीके से ले लिया है। ये दो कप के करीब मटर है और मटर को फ्रेश लीजिएगा और आप चाहें तो इसको दो भागों में इस तरीके से विभाजित करके भी दाल को बना सकते हैं। सिलबट्टे पे या फिर हल्का सा मिक्सर में भी आप चला के बना सकते हैं, बट मैं आपको ईजली और फटाफट से बन जाने वाली दाल बता रही हूँ, इसलिए मैं कुछ भी और प्रोसेस नहीं करूँगी। मैं आपको बताती हूँ कि बहुत जल्दी से और बहुत ही टेस्टी दाल किस तरीके से बनती है, फर्जी का इधर उधर करने की क्या ज़रूरत है है ना? तो देखिए, दाल को मैंने इस कुकर में डाल दिया है और ढाई से तीन कप के करीब पानी हम इसमें डाल देंगे। पानी को बहुत कम ना करिए, नहीं तो क्या होगा ना कि बाद में वो थोड़ा सा जम जाएगी। और उसमें मैंने ये एक बड़ा टमाटर और तीन हरी मिर्ची को इस तरीके से ले लिया। हरी मिर्ची को बिल्कुल भी कट नहीं किया है, ऐसे साबुत डाल दिया मैंने और टमाटर को छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डाल दिया है। और अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी और नमक। तो देखिए, सबसे पहले हम इसमें हल्दी डाल दे, दे रहे हैं। हल्दी बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डाल लीजिए, ना चाहें तो कोई बात नहीं है। बट भारतीय परंपरा के अनुसार हल्दी मान्य होती है हमारे यहाँ, इसलिए हमने हल्दी थोड़ी सी डाल दी है और स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए इसमें। बहुत ही टेस्टी दाल बन के आती है फ्रेंड्स, तो ट्राई ज़रूर करिएगा इस सर्दियों में और बहुत ही जल्दी बन जाती है। ईज़िली सबके घर में देखिए काफ़ी ज़्यादा मटर रहती है इस टाइम पे। तो देखिए मैंने गैस को ऑन कर लिया है और कुकर को रख दिया है गैस पे। दो से तीन सीटी लगाएँगे, बहुत ज़्यादा लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है हमें। हरी मटर है तो बहुत ही ईजी तरीके से पक जाती है है ना? भाप लगते ही पक जाती है सही से देखा जाए तो, बट दाल है तो थोड़ा सा उसके अंदर जो पानी वगैरह है उसको भी पकाना ज़रूरी है। तो देखिए हमारे कुकर में जो है सीटी लग गई है। अब हम इसको खोल लेते हैं। ठंडा हो गया है, बट आप तो समझ सकते हैं ना वो थोड़ा सा खोलने में गैस को इकट्ठा करता रहता है। और देखिए वाओ, कितनी परफेक्ट दाल बनी है ना। अभी आप सोच रहे होंगे कि ये तो बिल्कुल साबुत साबुत है, तो हाँ जी, अभी इसको थोड़ा सा इस तरीके से मैश कर लीजिए और ध्यान रखिएगा गरम गरम जब दाल रहे तभी करिएगा। ठंडी होने के बाद ये मटर जो है थोड़ी टाइट हो जाएगी, फिर दिक्कत होगी। और करछी से भी कर सकते हैं, पोटैटो मैसर हो तो ईज़िली इससे भी कर सकते हैं।
और पोटैटो मैसर नहीं है तो कोई सोचने की ज़रूरत नहीं है कि हमारी दाल कैसे बनेगी। हम उसी करछी से जिस करछी से दाल को चलाते हैं, उसी से अच्छी तरीके से चला दीजिए, ये मैश हो जाएगा क्योंकि काफ़ी अच्छी तरीके से ये पका हुआ रहता है। और देखिए, बहुत ज़्यादा मिलाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ी सी खड़ी खड़ी रहेगी तो उसका स्वाद एकदम अलग आएगा। अभी तक आपने निमोना या फिर आलू मटर की सब्ज़ी सब कुछ खाया होगा, बट उन सारे स्वाद से एकदम हट के इसका स्वाद आएगा तो एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। और अब हम लगा लेते हैं तड़का। तो कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ मस्टर्ड ऑयल। आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं, बट मस्टर्ड ऑयल का स्वाद जो है एकदम ही हट के आता है ठंडियों में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आप भी कोशिश करें कि मस्टर्ड ऑयल में बनाएँ और तेल हमारा गर्म हो गया है, अब इसमें हम एक चम्मच जीरा डाल देंगे। और आँच को बिल्कुल धीरे कर दीजिए नहीं तो आपका जीरा जो है वो जल जाएगा। और थोड़ा सा मैं इसमें डाल दे रही हूँ हींग, क्योंकि मटर है तो इससे स्वाद भी बहुत अच्छा आ जाएगा हमारी दाल का। और पाचन क्रिया के लिए भी बहुत अच्छा होता है। एक बड़ी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया है मैंने, क्योंकि मसाले में मैंने कोई और मसाला नहीं, बिल्कुल भी नहीं यूज़ करूँगी मैं, बस यही दो चीज़ें यूज़ करूँगी। क्योंकि बहुत ज़्यादा मसाला डाल देने के बाद हरी मटर का जो स्वाद है ना, वो अपने आप में छिप जाता है, उसको वो निखर के नहीं आता है तो इसलिए मसाला बिल्कुल भी ज़्यादा कुछ ना डालिए। और मैं थोड़ा सा एक इंच अदरक का टुकड़ा और छः से सात लहसुन की कलियों को इस तरीके से कूट लिया था, उसको डाल दिया है मैंने। आप चाहें तो लहसुन अदरक का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, बट फ्रेश की तो बात ही अलग होती है। अगर आप फ्रेश यूज करेंगे तो स्वाद ज़्यादा अच्छा आएगा। देखिए ये पक चुका है और अब हम इसमें दो छोटी छोटी प्याज को इस तरीके से थोड़े छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, इसको डाल देंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं, लहसुन प्याज नहीं खाते हैं तो लहसुन प्याज स्किप कर सकते हैं, उसके बगैर भी दाल बहुत ही टेस्टी बनेगी। और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हों, मेरे घर के मेहमान हों, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अब इसमें मैंने डाल दिया, देखिए थोड़ा सा प्याज हमारी पक गई है, अब इसमें मैं दो लाल मिर्ची डाल दी हूँ। उसका डंठल मैंने नहीं निकाला है क्योंकि डंठल के साथ जब दाल के अंदर रहेगा ना तो खाने का स्वाद मतलब खाने में बड़ा इजी रहता है। और इसमें थोड़ा सा मैंने अब कश्मीरी लाल मिर्ची यूज़ की है और एक चम्मच के करीब धनिया पाउडर यूज़ किया है बस, और कोई भी मसाला हम नहीं डालेंगे। मिर्ची को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको खाना हो उस हिसाब से। अगर आपको ज़्यादा तीखी दाल पसंद है तो थोड़ी सी मिर्ची कट करके भी इस प्रोसेस पे डाल सकते हैं। और अब हम थोड़ा सा जो धनिया का पत्ती है उसको डाल देंगे। आप चाहें तो थोड़ी सी मेथी की पत्ती भी यूज़ कर सकते हैं इस जगह पे, बट अभी ठंडियों का सीज़न है तो धनिया की पत्ती का स्वाद थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे पर्सनली, बाकी तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप चाहें तो थोड़ा सा इस जगह पे मेथी का पत्ता यूज़ कर सकते हैं। और देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से पक गया है ये।
अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे दाल अपनी। और मीडियम आंच पे ये कितनी अच्छी तरीके से देखिए पक गया है और दाल को अब हम जो भी कुकर में हमारी दाल है हम इसमें पलट देंगे। आप चाहें तो धीरे धीरे इस तरीके से करछी से कर सकते हैं या फिर चाहें तो कुकर से पलट सकते हैं, जिस तरीके से मैं अभी कर रही हूँ। बस आँच को मीडियम रखिएगा। वाओ, कितनी परफेक्ट दाल लग रही है ना फ्रेंड्स, और बहुत ही ईजिली बन जाती है। घर में भी बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आती है है ना। और आप अगर फर्स्ट टाइम बना के देंगे तो घर में सबको आश्चर्य होगा कि हरी मटर की दाल आपने बना के दिया है। सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। अगर आपके घर में गेस्ट आए हैं तो आप एक बार ज़रूर इसको बना के खिलाइएगा उनको, बहुत ही बहुत ही टेस्टी लगती है। और सबसे लास्ट में इस पर थोड़ा सा धनिया की पत्ती ऐड कर दे रहे हैं। तो ठंडियों में धनिया की पत्ती तो भर भर के यूज़ करना बनता ही है, बाकी आप पे डिपेंड करता है आपको कितना पसंद है। अब हम इसको थोड़ा सा इस तरीके से ढक देंगे दो से चार मिनट के लिए और अच्छी तरीके से ये पक जाए। देखिए दाल हमारी कितनी अच्छी तरीके से पक रही है। मतलब ये पूरी तरीके से इस पका, ये प्रोसेस जो है करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि इसमें जो भी तड़का हम डाले रहते हैं वो पूरी तरीके से हमारी दाल में जो है वो मिक्स हो जाता है। तो ये इसकी बिल्कुल ना करिएगा, ये प्रोसेस आप ज़रूर करिएगा। दाल हमारी पक गई है, चलिए कर लेते हैं इसको सर्व। वाओ, गर्मा गर्म मटर की दाल। अगर इसी दाल को हम ढाबे पे ऑर्डर करेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा महंगी मिलती है, तो इसलिए आप इसको घर पे ईजिली तरीके से, है ना, काफ़ी साफ़ सुथरी और स्वच्छ, हमें पता है हमने हमने क्या क्या इसमें यूज़ किया है, तो आप घर पे बनाइए। और मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, लाइक करके ही जाइएगा। और ज़्यादा पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। वाओ, गर्मा गर्म हरी मटर की दाल, थोड़ी सी धनिया की पत्ती से हम इसको डेकोरेट कर देंगे। यम्मी यम्मी सी दाल। तो खा के बताइए किस तरीके से लग रही है आपको ये दाल, इसका स्वाद कैसा है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा मुझे। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। यम्मी यम्मी सी दाल। फिर से याद दिलाती हूँ, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, किनारे में लाल बटन दी है ना, उसको प्रेस करना भी ना भूलिएगा, ताकि मेरी हरकतों पे नज़र तो बना के रखना है ना आप लोगों को। मैं बहुत दिनों के बाद इस तरीके की रेसिपी लेके आई हूँ, तो प्लीज़ प्लीज़ सपोर्ट।